अस्सलाम मैं सोलापुर से सैयद बात कर रहा हूँ। अ, मेरा एक सवाल ये है कि अ, इमाम के साथ हम लोग जो नमाज़ जब पढ़ते हैं मगरिब, फ़जर या इशा, तो इस टाइम में इमाम साहब जो है जो कलमे पढ़ते हैं या जो सूरे पढ़ते हैं वो लाउड आवाज़ में मतलब ज़ोर से आवाज़ में पढ़ते हैं, पर zohar या असर में हम जो पढ़ते हैं नमाज़ तो उस टाइम में वो साइलेंट होते हैं, मतलब कोई आवाज़ से नहीं पढ़ते कोई सूरे वगैरह। तो ऐसा क्यों है? zohar और असर में क्यों लाउड में सूरे नहीं पढ़े जाते? ये इसका जवाब देना।
ये हमारे एक भाई हैं, इनका सवाल ये है कि हम जो पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं इसमें zohar aur asar ki namaz ऐसी है कि इसमें लाउड के साथ qirat नहीं होती, यानी जहर के साथ qirat नहीं होती, jahri namaz नहीं होती। यानी हम जो कुछ भी पढ़ते हैं वो सिरन पढ़ते हैं, इमाम भी सिरन, मुक्तदी भी सिरन। लेकिन जो मगरिब की नमाज़ है, इशा की नमाज़ है, फ़जर की नमाज़ है, तो इसमें लाउड के साथ qirat होती है, जहरी qirat होती है। तो भाई साहब का पूछना है ऐसा क्यों? तो देखिए, आपके सवाल का दो जवाब है। पहला ये है कि क्यों का सवाल करना और उसका जवाब देना ज़रूरी नहीं है। उससे ज़्यादा ज़रूरी ये जानना है कि ऐसा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि नहीं। और साबित होने के बाद ये सवाल आप कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये सवाल करना ज़रूरी नहीं है और इसका जवाब आपको ना मिले तो भी कोई मसला नहीं है। आपको इस चीज़ का जवाब तलाश करना ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। एक आदमी की कोशिश ये होनी चाहिए कि नबी से कोई चीज़ साबित हो गई, अब हमें उसकी कॉपी करना है, क्या वजह है, क्यों है, उससे कोई लेना देना नहीं। सुनन अबी दाऊद वगैरह की बड़ी मशहूर रवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा नमाज़ पढ़ा रहे थे, दौरान नमाज़ आपने अपने जूते निकाल दिए। पीछे जो सहाबा कराम थे उन्होंने अपने जूते निकाल दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज़ ख़त्म की तो पूछा कि तुम लोगों ने अपने जूते क्यों निकाले? तो सहाबा कराम ने कहा हमें क्या मालूम, हमने तो आपको देखे जूते निकालते हुए, हमने भी निकाल दिया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मेरे जूते में गंदगी लगी थी, जिब्रील साहब ने आके बताया, इसलिए मैंने निकाला था। यानी यहाँ पे सहाबा कराम के लिए ये बात नहीं थी कि वो भी अपने जूते निकाले। लेकिन इस हदीस से पता क्या चला कि सहाबा कराम वजह के पीछे नहीं पड़ते थे। आपने जो किया है वैसे हमको करना है, क्यों किया वो हमको हमको उससे लेना देना नहीं। ये एक मैसेज मिलता है इस हदीस से। तो जवाब में पहली बात मैं आपके सामने ये रखूँगा कि इस तरह के सवाल करना ज़रूरी नहीं है, ना इनका जवाब जानना ज़रूरी है। दूसरी बात यह कि अगर आदमी चाहे तो इस तरह के सवाल कर सकता है, कोई मसला नहीं है। तो ये इसकी हिकमत क्या है, इसकी वजह क्या है, तो बाज़ उलमा ने इस पर भी बात की है। और इस सिलसिले में देखिए, अल्लाह के नबी से तो कोई बात नहीं है कि ये फ़र्क क्यों है, ये फ़र्क क्यों किया गया, ये अल्लाह के नबी के अल्फाज में तो कोई बात नहीं है। लेकिन अहले इल्म ने इसकी जो हिकमत बयान की है वो ये है कि zohar aur asar की जो नमाज़ होती है वो दिन में होती है, और दिन में शोर हंगामा ज़्यादा होता है, तो उसमें जब कुरान पढ़ाया जाता है तो उसको सुनना, किसी और की qirat को ध्यान से सुन पाना, ये थोड़ा मुश्किल होता है, दिन में ये थोड़ा मुश्किल होता है। इसकी बनिस्बत रात में शोर हंगामा कम होता है, इसलिए रात में qirat सुनना ये आसान होता है। इसी तरह से दिन में जो qirat की जाती है उसकी आवाज़ भी पस्त होती है, रात में जो क़िरात होती है उसकी आवाज़ भी बुलंद होती है, लेकिन आजकल तो लाउड स्पीकर, आजकल ये मसला नहीं है। तो बहरहाल ये कुछ चीज़ें हैं जो उलमा ने बयान की हैं कि दिन में जहर मुनासिब नहीं है, यानी दिन में बुलंद आवाज़ से पढ़ना ये बहुत ज़्यादा मुफीद नहीं है। अलबत्ता रात में ये बुलंद आवाज़ से पढ़ना ये ज़्यादा मुफीद है। इसलिए आम तौर से नमाज़ों में यही तरीक़ा रखा गया है कि बुलंद आवाज़ से रात में पढ़ा जाए और दिन में पस्त आवाज़ से पढ़ा जाए। अलबत्ता जो ईदैन का मसला है, जुमा का मसला है, तो जुमा में आप देखें जुमा के दिन भी जहर से बुलंद आवाज़ से पढ़ा जाता है, क्योंकि जुमा के दिन एक ख़ास namaz है और उसमें बहुत ज़्यादा एहतमाम से लोग जमा होते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा लोग एहतमाम से जमा होते हैं, तो उसमें एक एक्सेप्शन है कि जुमा की नमाज़ को भी जहर से अदा किया जाता है। बाकी आम नमाज़ें जो है पाँच वक्त की नमाज़ें वो दिन में जहर नहीं होता है, रात में जहर होता है। तो उसकी ये हिकमत उलमा ने बयान की, उलमा की बताई हुई बातें हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये बात है जो आप पूछना चाहते हैं, ये एक वजह उलमा ने बयान की है जो मैंने आपके सामने रख दी। लेकिन जो पहली बात मैंने आपके सामने कही वो बहुत अहम है, उसे ध्यान में रखें कि इस तरह के सवालात उठाना और उनके जवाबात मालूम करना ज़रूरी नहीं है। उम्मीद है कि ये बात आपके लिए वाज़ेह हो गई होगी।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।